हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है और आज हम लोग PastPerfectTense सीखने जा रहे हैं, तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज के वीडियो में हम लोग Negative Sentences को इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे, क्योंकि इससे पहले भी मैंने आपको PastPerfectTense बताया है और उस वीडियो को जरूर देखिएगा, उसमें सभी तरह के सेंटेंसेस को मैंने डिस्कस किया है। लेकिन इस वीडियो में भी हम लोग डिटेल में जानेंगे, तो इस वीडियो को भी अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि PastPerfectTense होता क्या है। PastPerfectTense is used to show actions that have taken place in the near past and the ones that took place in the distant past. यानी कि PastPerfectTense का प्रयोग तब होता है जब पास्ट में दो काम होता है और एक काम बहुत पहले हो जाता है और एक काम अभी-अभी हुआ रहता है। जो बहुत पहले हो जाता है उसे डिस्टेंट पास्ट कहेंगे, यानी कि सुदूर भूतकाल, और जो अभी-अभी हुआ रहता है उसे नियर पास्ट कहेंगे। लेकिन दो काम होता है पास्ट में ही, ना प्रेजेंट में होता है ना फ्यूचर में, दोनों ही काम पास्ट में ही होता है, भूतकाल में ही होता है, लेकिन एक बहुत पहले हो जाता है यानी कि डिस्टेंट पास्ट, और एक थोड़ा बाद में होता है यानी कि नियर पास्ट। Negative Sentences के लिए हम लोग स्ट्रक्चर जान लेते हैं। पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर हैड लगा देंगे, फिर नॉट, फिर वर्ब थ्री। और क्योंकि इसमें दो तरह के टेंस यूज होते हैं, एक सिंपल पास्ट और PastPerfectTense यानी हैड प्लस वर्ब थ्री, तो जो नॉट वगैरह लगेगा वो हैड वाला में ही लगेगा। आप एग्जाम्पल से बेटर तरीके से समझेंगे। तो आइए हम लोग अब ट्रांसलेट करना शुरू करते हैं। मेरे स्टेशन पहुंचने के पहले गाड़ी नहीं खुली थी, तो क्या मैं इसमें स्टेशन पहुंचा था? जी हाँ, स्टेशन भी पहुंचा था और गाड़ी भी नहीं खुली थी। ये काम पहले हुई थी, गाड़ी नहीं खुली थी, यानी कि मेरे स्टेशन पहुंचने के पहले गाड़ी नहीं खुली थी। तो इसमें कौन सा काम पहले हुआ? गाड़ी नहीं खुली थी, ये काम पहले हुआ और फिर मैं स्टेशन पहुंचा। दोनों ही काम पास्ट में हुआ, लेकिन जो काम पहले हुआ उसे हम PastPerfectTense में लिखेंगे और जो बाद में हुआ उसे सिंपल पास्ट टेंस में लिखेंगे। मेरे स्टेशन पहुंचने के पहले गाड़ी नहीं खुली थी। The train had not started. मेरे स्टेशन पहुंचने के पहले, before I reached the station.
तो यहाँ पर देखेंगे यह सिंपल पास्ट में बना है और यहाँ पर हैड नॉट स्टार्टेड ये PAST PERFECT TENSE में बना है। इससे पहले मैंने लाल किला नहीं देखा था। इस सेंटेंस से पता चलता है कि दो बातें हुई थी, उनमें से एक बात यह है कि इससे पहले मैंने लाल किला नहीं देखा था और एक बातें जो है बिल्कुल छिपी हुई है और वह बिल्कुल अंडरस्टूड है, मतलब हम समझ गए हैं कोई बात हो रही थी और उसी के बीच में किसी ने कहा इससे पहले मैंने लाल किला नहीं देखा था। तो इस तरह के सेंटेंस को भी हम PAST PERFECT TENSE में बनाते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे I had not seen the Red Fort before, यानी इससे पहले। मैंने जिक्र किया था कि हम लोग नहीं मिले थे। इसमें भी दो पार्ट है, हम लोग नहीं मिले थे और मैंने जिक्र किया था। तो कौन सा काम पहले हुआ? वो जिक्र किया यानी अभी अभी जिक्र किया होगा कुछ देर पहले, और हम लोग नहीं मिले थे, ये और भी पास्ट की बात है यानी डिस्टेंट पास्ट की बात है, तो इसे पहले लिखेंगे। हम लोग नहीं मिले थे यानी कि पहले लिखे या बाद में लिखे, लेकिन यह बनेगा PAST PERFECT TENSE में। हैड जो लगेगा वो इसी में लगेगा और इसमें लगेगा simple past tense verb two. तो यहाँ हो जाएगा I mentioned that we had not met. मैंने जिक्र किया था हम लोग नहीं मिले थे। I mentioned that we had not met. मैंने उसे कहा था कि वे लोग नहीं आए थे या आए हैं भी रहेगा यदि हिंदी में तो भी हैड लगेगा। मैंने उससे कहा था कि वे लोग नहीं आए थे, तो यहाँ पर बनेगा आई टोल्ड हिम, जैसे हम लोग इनडायरेक्ट स्पीच में बनाते हैं, I told him that they had not come. तो हम लोग जैसे नरेशन में बनाते हैं इनडायरेक्ट स्पीच में, दैट के पहले यदि पास्ट रहता है तो दैट के बाद भी पास्ट यूज करते हैं, लेकिन हैड लगाते हैं। I told him that they had not come. जब उनके भाई पहुँचे वे लोग नहीं गए थे। यहाँ पर कौन सा काम पहले हुआ? वे लोग नहीं गए थे, यानी उनके भाई पहुँचे तो वे लोग नहीं गए थे। इस सेंटेंस को बनाएंगे यहाँ से यहाँ तक, वे लोग नहीं गए थे, हैड यूज करेंगे, और जब उनके भाई पहुँचे इसमें वर्ब टू यूज करेंगे। और यदि आपको ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा है जिसमें आफ्टर, बिफोर या when use होगा, उस सेंटेंस को सिंपल पास्ट में लिखना है, वर्ब टू उसी में यूज करना है। आप इतना तो याद रख ही सकते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा they had not gone When his brother reached. मेरे स्कूल पहुंचने के पहले घंटी नहीं बजी थी। The bell had not rung before I reached school. उसने जाने के पहले मेरा इंतज़ार नहीं किया था। मेरा इंतज़ार नहीं किया था, ये थोड़ा पहले हुआ ये चीज़, तो इसे हम PAST PERFECT TENSE में बनाएंगे। मेरा इंतज़ार नहीं किया था, किसने, यानी उसने ही। उसने जाने के पहले मेरा इंतज़ार नहीं किया था, तो किसने इंतज़ार नहीं किया, उसने, यानी ही। He had not waited for me, उसने जाने के पहले, बिफोर ही लेफ्ट, लेफ्ट मतलब छोड़ दिया यानी चला गया। उन लोगों ने देय तिथि के पहले अपना काम पूरा नहीं किया था। देय तिथि मतलब होता है डेडलाइन, जिस तारीख को काम पूरा करने के लिए कहा गया है, यानी दिया गया तिथि, देय तिथि। तो उन लोगों ने देय तिथि के पहले अपना काम पूरा नहीं किया था, इसे भी PAST PERFECT TENSE बनाएंगे। They had not completed their works before the deadline. Doctor के आने के पहले रोगी नहीं मरा था, तो रोगी नहीं मरा था इसे पहले लिखेंगे द पेशेंट, शॉर्ट में आप हैडंट भी लिख सकते हैं, hadn't died before the doctor came. मैंने देखा कि उसने दरवाज़ा खुला नहीं छोड़ा था। उसने दरवाज़ा खुला नहीं छोड़ा था। मैंने देखा कि उसने दरवाज़ा खुला नहीं छोड़ा था, तो यहाँ हो जाएगा I noticed that he had not left the door open, यानी कि दैट के पहले यदि पास्ट रहेगा तो दैट के बाद यदि इस तरह का सेंटेंस आएगा तो उसमें हैड ही लगेगा। ये एक तरह से नरेशन में भी रूल रहता है। मैं आपको नरेशन भी बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा, आप लोग मेरे चैनल के साथ बने रहिए। और जो भी दिक्कत है, अभी भी यदि आपको समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा, मैं आपके हर एक सवाल का जवाब देने की कोशिश करूंगा। और इसका फर्स्ट पार्ट आप ज़रूर देखेंगे, मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूं या आपको एंड स्क्रीन के रूप में दिखाई देगा, तो उस पर डायरेक्टली क्लिक कीजिए, आप सीधे वहीं पर पहुंच जाएंगे। All right dear students and friends, thanks for watching.